हेलो एवरीवन स्टूडेंट्स, आप लोग देख रहे हैं मेरा अपना निजी channel smart education with Gautam sir. आज प्रेजेंट के चारों टेंस पढ़ाऊंगा मैं आपको, तो बड़े धैर्यपूर्वक आप देखिएगा प्रेजेंट के चारों टेंस।
थोड़ा आगे बढ़ने से पहले एक नज़र डालते हैं। एक present tense होता है, एक पास्ट टेंस होता है और एक फ्यूचर टेंस होता है। इनका नाम सुन रखा होगा, खूब पढ़े भी होंगे आपने, ठीक। ये वर्तमान के लिए होता है, ये भूतकाल के लिए होता है और ये भविष्य के लिए होता है। और इन तीनों के साथ ये चारों पार्ट जुड़े होते हैं। जैसे प्रेजेंट को इसके साथ जोड़ दिया तो present indefinite, present continuous, present perfect और present perfect continuous. उसी तरह से ये पास्ट के साथ भी जुड़ा हुआ है और उसी तरह से ये फ्यूचर के साथ जुड़ा हुआ है। इन तीनों के साथ जो चारों जुड़ जाते हैं तो ये बारह टेंस हो जाते हैं। तो इस बारह टेंस में से आज हम present indefinite tense, पहले टेंस का अध्ययन करेंगे। बिना कुछ देरी किए हुए चलते हैं मेन पार्ट पर। तो जो अभी आपको बारह टेंस बताए हैं उनमें से सबसे पहला है, तो उसको ये देखिएगा कि इसकी पहचान क्या होती है। तो हिंदी वाक्य के अंत में ता है, ती है और ते हैं और ते हो आदि शब्द आ जाएं, दिख रहा होगा। अगर ये हिंदी सेंटेंस के अंतर्गत आ रहे हैं अंत में, तो आप समझिए कि ये present indefinite tense है, ठीक। दो एग्जाम्पल देखिए, वह जाता है, तो सेंटेंस के पीछे क्या आया है, ता है, इसके पीछे ते हो, और यही मैंने आपको यहाँ पे बताया है। अगर ऐसी कंडीशन आती है फटाक से आप present indefinite. दूसरी चीज, इन सेंटेंस के अंतर्गत वाक्य कब हुआ है प्रेजेंट में, लेकिन कब हुआ है इसका कोई निश्चित समय नहीं होता। प्रेजेंट का तो है लेकिन समय नहीं है, तो प्रेजेंट के साथ साथ indefinite, अनिश्चित समय के अंतर्गत जो घटना घटी है उसे हम वह जाता है, अब कब जाता है ये पता नहीं, तुम खेलते हो कब खेलते हो पता नहीं, इसीलिए ये indefinite के अंदर। अगर मेरा video दो चार मिनट लंबा हो जाए तो प्लीज धैर्य के साथ देखिएगा, लेकिन आपको ज्ञान ही मिलेगा, कोई इधर उधर की कोई आलतू फालतू बातें मेरे किसी video में नहीं हुआ करती हैं। तो चलते हैं हम इसमें। देखिए मैं आपको नियम बताता रहूंगा साथ साथ, आप video पॉज करके रोक के आप उनको देख सकते हैं, लिख सकते हैं। सेंटेंस के माध्यम से ऐसा समझा दूंगा कि कभी जीवन भर नहीं भूलेंगे आप। तो सबसे पहले एफर्मेटिव सेंटेंस होता है, इसके अंतर्गत एग्जाम्पल से ही समझिए, लड़का अपने घर जाता है, ठीक है। तो बस दो चीज आपको देखनी है कि जो हमारा सब्जेक्ट है, जो सब्जेक्ट है दो तरह के होते हैं सब्जेक्ट, एक सिंगुलर और प्लूरल, ये दो तरह के सब्जेक्ट होते हैं। तो ये देख लीजिए कि सेंटेंस हमारा कैसा है। लड़का अपने घर जाता है, लड़का कितना है, एक है, ता है ती है, लगा हुआ है, present indefinite में बनेगा। तो सेंटेंस को बड़े आराम से देखिएगा। The boy go to his house, ये सिंपली सेंटेंस बना। अभी सही नहीं है, एकदम मत समझिएगा कि सही हो गया। अब हमें करना क्या है कि ये सब्जेक्ट हमने लिखा है सिंगुलर और प्लूरल, तो सिंगुलर के साथ हम देख रहा होगा यहां से आराम से एस या ई एस जोड़ेंगे वर्ब में, और प्लूरल के साथ कुछ नहीं जोड़ेंगे। तो यहां पर मेन चीज ये है कि the boy, अब ये है इसकी वर्ब, तो गोज कर देंगे इसको, the boy goes to his house, house home जो भी है। वह जाता है, तो वह जाता है में ता है जुड़ा हुआ है पीछे से, वह की अंग्रेजी ही और गो। अब मैंने दो सेंटेंस ये सिंगुलर के हैं पहले, ये प्लूरल के हैं, इस तरह समझा दूंगा। दो दो सेंटेंस के आधार पर ही आप अपने पास जो भी किताब है आपके पास उसमें से पढ़िए, देखिए, एक्सरसाइज कीजिए। कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। तो ही गो लगा, अब ही गो के साथ ही अब आपको इसमें ई एस जोड़ देनी है। ध्यान रखना इसमें है हूं हो की is M R की कोई अंग्रेजी नहीं आती है। तो he goes, the boy goes to his house या होम, कुछ भी लगाइएगा, कोई सा एक लगेगा, दोनों मत लगा देना। अब देखते हैं प्लूरल में, तो वे स्कूल जाते हैं, तो दे गो टू स्कूल। अब हमने देखा प्लूरल के साथ कुछ नहीं लगाना, तो दे गो टू स्कूल, ये टी एच ई वाई है, दे गो टू स्कूल। तो सिंपली लिखना है, is M R बिल्कुल नहीं लगाना, मैं बार बार मना कर रहा हूं। कई बार स्टूडेंट्स गलती कर देते हैं, they are go to school, बिल्कुल गलत हो जाएगा। ठीक, मैं मैं तुमको एक कहानी सुनाता हूं। देखिएगा, मैं कहने में एक आदमी है कि मैं तुमको एक कहानी सुनाता हूं, लेकिन प्रेजेंट के अंतर्गत, indefinite के अंतर्गत इसको प्लूरल में रखा गया है। तो I tell you a story.
थोड़ा सा दोबारा समझिएगा आराम से। सब्जेक्ट को ध्यान से देखना है, सिंगुलर है तो एस ई एस लगाना है। कहां पर? वर्ब में, वर्ब के साथ जोड़ना है। प्लूरल है तो वर्ब में कुछ नहीं जोड़ना। वर्ब कौन सी होती है? जो काम सेंटेंस के अंदर हो रहा है, अपने घर जाने का काम हो रहा है तो जाने की गो, तो हमने ई एस जोड़ दिया, गो ई एस जोड़ दिया। और प्लूरल के अंतर्गत दे है, वे हैं, कई सारे हैं, तो आपको कुछ नहीं जोड़ना, सीधा सा गो लगा दीजिए। कोई is M R नहीं, कोई सहायक क्रिया नहीं, कोई दूसरी चीज नहीं, केवल सिंपल सेंटेंस बड़े प्यार से। आपके पास जो भी किताब है उनसे पढ़िएगा, देखिएगा, समझिएगा। अब आगे चलते हैं। दूसरे नंबर पे आता है नेगेटिव सेंटेंस, ऐसे वाक्य जिनके अंदर में नहीं लगा होता है। तो जो नहीं वाले सेंटेंस होते हैं उनको भी देखिएगा। वह झूठ नहीं बोलता है, तो वह के लिए ही। अब आपको करना क्या है, सिंगुलर और प्लूरल। सिंगुलर के लिए डज और प्लूरल के लिए डू, और इन्हीं के साथ जोड़ना है आपको नॉट. बस नेगेटिव की प्रॉब्लम खत्म। तो देखिएगा ही, अब ही क्या है, सिंगुलर है, तो क्या लेना है आपको, does not. He does not tell a lie. बस अब इसमें भी कोई is M R नहीं लगाना, बस do not और डज not का प्रयोग कीजिए और समस्या खत्म। तुम चाय नहीं पीते हो, तो यू, अब यू तुम बहुवचन है, you do not take tea या ड्रिंक टी, कुछ भी कर सकते हैं आप। वैसे टेक ज्यादा अच्छा माना जाता है। ये दो सेंटेंस थोड़े से अलग हैं, हैं इन्हीं के, लेकिन थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा इनको। वह कभी स्कूल नहीं जाता, जब सेंटेंस के अंदर कभी नहीं और हमेशा आ जाए, अब ऐसे सेंटेंस को क्या करना है, ये थोड़ा सा इन्हीं नियम के साथ साथ अलग है। तो इसमें देखिएगा ही, और इसके साथ कभी नहीं के लिए हमने जोड़ा इसमें नेवर, और फिर आ जाओ वही पुराना नियम, वर्ब लगाओ, he never go to school.
अभी सेंटेंस पूरा नहीं है, ध्यान रखिएगा। अब हमको क्या करना है, जब कभी नहीं और हमेशा दोनों से ये आ जाएं सेंटेंस के अंदर, ये ये वर्ड हो या ये वर्ड हो, तो इस सेंटेंस को जैसे सिंपल वाले नियम के अनुसार बनाएंगे तो इसमें ई एस जोड़ना है। He never goes to school, वह कभी स्कूल नहीं जाता है। अब हुआ सेंटेंस पूरा। ठीक, बहुत ध्यान से आराम से देखिएगा, एक एक चीज समझिएगा। video को चाहो तो दो बार देख लो, लेकिन गलती मत करना। तुम हमेशा सच बोलते हो, तो तुम के लिए यू लगाया और इस हमेशा के लिए हमने क्या लगाया, ऑलवेज। You always. अब यू है, बहुवचन है, बहुवचन के साथ हमने बताया था अभी आपको कि वर्ब के अंतर्गत कुछ नहीं लगाते हैं, वही काम यहां करेंगे। You always speak truth. बस यहां तक क्लियर हुआ आपको। आगे चलते हैं। देखिए इंटरोगेटिव दो प्रकार के हुआ करते हैं। मैं फिर कह रहा हूं, समझाने में video थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लेकिन आपको नॉलेज ही मिल रही है। जब सेंटेंस में क्या शब्द पहले लगा हो, या फिर ये कहिए कि जिस प्रश्न का उत्तर केवल यस और नो में, हाँ और ना में आता हो, वो हमारा सिंपल इंटरोगेटिव होता है। तो क्या वह सड़क पर दौड़ता है, इसका आंसर क्या लेंगे आप, हाँ और ना। वह दौड़ता है, नहीं, नहीं दौड़ता है, बस। तो हाँ और ना में जो आंसर आते हैं वो सिंपल इंटरोगेटिव होते हैं। और जिनमें कुछ शब्द बोलना हो, सेंटेंस बोलना हो या पूरी बात बतानी हो, वो हमारे सेकंड टाइप के इंटरोगेटिव हुआ करते हैं। वह कहाँ रहता है, अब इसमें यस नो नहीं कर सकते हैं, ये तो आपको जगह बतानी पड़ेगी, दिल्ली, लखनऊ, कानपुर, इलाहाबाद कहाँ रहता है। ठीक, तो इस पहले एग्जाम्पल पर चलते हैं। क्या वह सड़क पर दौड़ता है। जैसे ही आपको क्या वाले सेंटेंस present indefinite के मिलते हैं जिनमें ता है, ती है लगा हुआ है, तो सबसे पहले आप उसको सब्जेक्ट देखिए, सब्जेक्ट क्या है, सिंगुलर या प्लूरल। सिंगुलर है तो उसके साथ डज और प्लूरल है तो उसके साथ आपको डू लगाना है। तो हमारा ये वह है, सिंगुलर है, तो हम यहाँ पर सबसे पहले डज का प्रयोग करेंगे, उसके बाद फिर सब्जेक्ट लेंगे, does he run on road. ध्यान रखना यहां रन्स नहीं करना है क्योंकि वो केवल सिंपल वाले में होगा, इनमें नहीं होगा। बस सहायक क्रिया को आगे लगा दीजिए। क्या की अंग्रेजी वाट नहीं लगानी है आपको। क्या वे क्रिकेट खेलते हैं, सब्जेक्ट देखा हमने, प्लूरल है, बहुत सारे लोग हैं, कितने भी हो सकते हैं, दो या दो से अधिक कितने भी हों, सब प्लूरल होते हैं। अंग्रेजी में सिर्फ एक का मतलब एक होता है सिंगुलर। तो यहां प्लूरल के लिए do, do they play cricket, पीछे क्वेश्चन मार्क दोनों में। बिल्कुल क्लियर हो रहा होगा, मैं उम्मीद करता हूं सबको समझ में आ रहा होगा। जब समझ में आ रहा है तो एक लाइक तो बनता है भाई, लाइक कीजिए भाई सभी स्टूडेंट्स। अब ये आता है वह कहां रहता है, तो जब इस तरह का सेंटेंस आ जाए तो सबसे पहले इसी शब्द की अंग्रेजी लिख दो, वेयर, और फिर उसी नियम पे आ जाओ उस पे। तो जैसे वह है सिंगुलर, तो सिंगुलर के लिए फिर डज लेके आनी है आपको, वेयर डज he live, और पीछे क्वेश्चन मार्क। लिव्स मत करना, मैं फिर कह रहा हूं एस ई एस सिंपल में लगेंगी, उसके बाद नेगेटिव इंटरोगेटिव में कुछ नहीं लगना, do does लगेगा, जो नियम बता रहा हूं वो लगेंगे। वेयर डज he live. आगे देखिए, तुम रोजाना स्कूल क्यों नहीं जाते हो। अब देखिए इस सेंटेंस के अंतर्गत क्यों और नहीं दोनों शब्द एक साथ आ गए, इंटरोगेटिव और नेगेटिव। अब इनको कैसे करेंगे, आप इसी नियम के अनुसार करेंगे। क्यों की अंग्रेजी के लिए वाई, तुम बहुवचन है तो तुम के अंग्रेजी ये आ गई, और ये बहुवचन है तो इसके साथ हम क्या लगाएंगे, डू. तो why do you not अपनी जगह पे सब्जेक्ट के बाद और वर्ब से पहले। Why do you not go to school. अब रोजाना की अंग्रेजी सबसे पीछे लगा दो, डेली, और पीछे क्वेश्चन मार्क। क्लियर हुआ? सबसे पहले प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, और उसके बाद सब्जेक्ट, फिर not. Not हमेशा वर्ब से पहले रखें, सब्जेक्ट के बाद रखें। यदि सब्जेक्ट नहीं है तो ज्यों के त्यों आ जाएगा। अगला सेंटेंस थोड़ा सा समझने का है, ध्यान दीजिए। तुम्हें अंग्रेजी कौन पढ़ाता है, ठीक। अब ये प्रश्नवाचक भी है, तो कौन की अंग्रेजी सबसे पहले ये। तो ये जब जब हु शब्द किसी जगह सब्जेक्ट का काम करता है, कर्ता का काम करता है, पढ़ाने वाला कौन है, पढ़ाता है, कौन पढ़ाता है, कौन, तो जो प्रश्नवाचक शब्द है यही आपका सब्जेक्ट है। तो जब यही सब्जेक्ट है तो इसके बाद आपको जो वर्ब लेनी है ये आ गई। अब जब सब्जेक्ट एक आदमी पढ़ाने वाला है तो इसलिए इसको सिंपल में बनाकर ई एस जोड़ना है। Who teaches, किसको, तुमको, who teaches you English.
और पीछे आगे सेंटेंस देखिए, तुम अखबार क्यों नहीं पढ़ते हो? तो क्यों की अंग्रेजी वाई, तुम है do you not अपनी जगह पर, why do you not read newspaper, और पीछे क्वेश्चन मार्क। तो स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूं आपको present indefinite समझ में आ गया होगा। स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूं आपको पूरी तरह समझ में आ गया हो। जिनको समझ ना आया हो मुझे कमेंट करके बताएं और video को दो बार देखें, तीन बार देखें। आपके पास जो भी किताब घर में मौजूद है उस किताब की एक्सरसाइज जो पीछे दी गई है उन सभी एक्सरसाइज को कीजिएगा और video को दो तीन बार देखो और फ्रेंड्स को शेयर करो। आपके फोन में जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं, जितने भी फ्रेंड्स हैं, सबको शेयर कर डालो। ये आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि मैं पढ़ाने के लिए आपके लिए जो सेवा दे रहा हूं ये एक समाज सेवा है और इस समाज सेवा का यही फीस है कि बस आप शेयर कर दीजिए जितना हो सके।
तो चलिए स्टूडेंट, present indefinite की बात चलते हैं present continuous की ओर। Present continuous के सारे नियम सेंटेंस देखते हैं।
कि present continuous होता क्या है। Present का मतलब होता है वर्तमान काल, जो समय इस समय चल रहा है, और continuous का मतलब चलता हुआ। तो ये जो टेंस होता है इसकी जो पहचान होती है वाक्य के अंत में रहा है, रही है और रहे हैं आदि ऐसे शब्द आए हैं, और जिसमें काम के जारी रहने, काम के होते रहने की बात हो, और इसकी हेल्पिंग वर्ब होती है is, are और एम। ये अलग अलग सब्जेक्ट के अनुसार अलग अलग लग जाएंगी। तो इसमें देखिए is, are, M, इनको कहां कहां लगाना है, जब सब्जेक्ट ही हो, सी हो, इट हो और कोई एक नाम हो किसी का, जैसे मोहन, राकेश, गीता, सीता। आर कहां लगनी है, वी, दे और नाम कई सारे हों, मोहन और राकेश बाजार जा रहे हैं तो मोहन एंड राकेश are लग जाएगा। यू के साथ आर लगाना है और एम आई के साथ। चलिए आगे चलते हैं इस नियम की ओर। तो गाइस, जो मेरे चैनल पर नए हैं, नए स्टूडेंट्स हैं, पहली बार चैनल को देख रहे हैं, वो सब्सक्राइब भी करें और बेल बटन भी दबाएं ताकि मेरे video सबसे पहले आपके पास पहुंचे, आपको कहीं ढूंढना ना पड़े। तो चलते हैं। ये एफर्मेटिव सेंटेंस हैं, वो सिंपल भी बोलते हैं और स्टेटमेंट वाले भी सेंटेंस बोल दिए जाते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा ये प्रचलित है एफर्मेटिव। तो इसका नियम होता है पहले सब्जेक्ट लगाएं, फिर हेल्पिंग वर्ब लगाएं, फिर वर्ब और I N G, V I N G दोनों अलग अलग हैं, मैंने प्लस नहीं लगाया है इसमें।
प्लस ऑब्जेक्ट और फिर अदर वर्ड। जो भी अन्य शब्द हैं वो हमेशा किसी भी सेंटेंस के पीछे लगाए जाते हैं, लास्ट में लगाए जाते हैं। तो पहला वाक्य देखिए, वह किताब पढ़ रहा है। तो काम क्या हो रहा है जी इसमें? पढ़ने का काम हो रहा है, तो ये हमारी वर्ब हो जाएगी पढ़ना। कौन पढ़ रहा है? वह पढ़ रहा है, और किस चीज को पढ़ रहा है? किताब को पढ़ रहा है। तो ये यहाँ वर्ब हो गया, ये सब्जेक्ट हो गया और ये ऑब्जेक्ट हो गया। अब इसी नियम के आधार पर लगा दो। तो सबसे पहले ये कह रहा है कि सब्जेक्ट लगाना है, तो सबसे पहले ही, और ही के साथ मैंने आपको बताया कि इज लगेगा, he is, और पढ़ना की रीड और I N G इसके साथ लगेगी, he is reading a book. बिल्कुल क्लियर, बहुत सिंपल सा है। सबसे सरल सेंटेंस होते हैं present continuous के, क्योंकि बच्चों में आदत होती है, सब में आदत होती है is M R लगाने की, ये is M वाले भी हैं। दूसरा सेंटेंस देखिए, पिताजी अखबार पढ़ रहे हैं, तो फादर is reading newspaper. बिल्कुल सिंपल सेंटेंस है। आपके पास जो भी घर में किताब है उसी किताब से आप पढ़िएगा और बड़े आराम से आपको उसकी सारी एक्सरसाइज हो जाएंगी। नियम सारे मैं आपको पढ़ाई दे रहा हूं, एक्सरसाइज अपनी किताब वाली करें। मेरा भाई मैदान में क्रिकेट खेल रहा है, तो इसको बनाओ, my brother is playing cricket in the ground. Ground या प्ले ग्राउंड कुछ भी कर सकते हैं आप। तो ये सिंपल सेंटेंस हो गए आपके, एफर्मेटिव सेंटेंस हो गए, जिनमें कोई नहीं और क्या शब्द नहीं होता है। यहां तक मैं उम्मीद करता हूं कि क्लियर होगा। आगे चलते हैं नेगेटिव सेंटेंस की ओर। इसके आगे आते हैं नेगेटिव सेंटेंस, इनको नकारात्मक भी कहते हैं, नहीं वाले वाक्य भी कहा जाता है। देखिए स्टूडेंट्स, मेरा video अगर दो चार मिनट लंबा होता है तो कोई बात नहीं, धैर्य बना के आराम से देखिए, स्किप मत करना बिल्कुल भी, कोई भी काम की बात निकल सकती है। तो इसमें सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब और नॉट लगानी है उसके साथ, और वर्ब में I N G जोड़नी है और ऑब्जेक्ट और अदर वर्ड। तो चलते हैं, पहला एग्जाम्पल देखते हैं, बड़े आराम से समझिएगा। तुम स्कूल नहीं जा रहे हो, तो तुम के लिए you are not going to school. अब हमने इसमें मुख्य काम क्या किया, यहां तक तो हम बना ही रहे थे, नॉट को इसमें जोड़ दिया है क्योंकि ये नकारात्मक सेंटेंस है, नेगेटिव वाले। बस नॉट लगाते जाइए, सेंटेंस क्लियर होता जाएगा। दूसरा देखो, मोहन पाठ याद नहीं कर रहा है, तो मोहन is not, अब याद करना की होती है learn, L E A R N I N G, learning the lesson, sorry L E double S O N. ठीक, ये भी क्लियर। अगला सेंटेंस देखिए इसका, वह खाना नहीं खा रहा है, तो वह के लिए he is not, not तीनों जगह देखिए अपनी जगह पे लगेगा, वर्ब से पहले लगता है नॉट हमेशा। He is not eating food, बिल्कुल क्लियर है। सब्जेक्ट के साथ हमने क्या बताया, हेल्प सॉरी हेल्पिंग वर्ब के साथ नॉट जोड़ना है, बस इतना काम करना है और present continuous का नेगेटिव आपके लिए तैयार। अब चलते हैं इसके इंटेरोगेटिव की तरफ, जो क्यों, कहां, कब, कैसे, कौन, क्या वाले जो वाक्य होते हैं। तो इसमें दो तरह के होते हैं, आपको पहले मैंने पिछले video में बता रखा है। तो क्या वाले होते हैं तो उनमें हेल्पिंग वर्ब को आगे लगाना है और subject, verb, I N G, object, other word सब आगे चलते चले जाएंगे। और जो कब, कहां, कैसे, कौन वाले होते हैं वो डब्ल्यू एच वर्ड वाले होते हैं, इन डब्ल्यू एच वर्ड को लगाएं, उसके बाद फिर हेल्पिंग वर्ब, सब्जेक्ट, not और इस तरह से पूरा प्रोसेस आराम से देखिएगा यहां तक। पहला सेंटेंस, क्या तुम चाय पी रहे हो। ठीक, अगर ये क्या शब्द यहां से थोड़ी देर के लिए हटा दिया जाए तो क्या बनाएंगे आप, you are taking tea. ठीक, हमने क्या करना है, जैसे इसमें क्या शब्द हमने देखा तो क्या शब्द के लिए वाट नहीं लगाना, इसमें क्या करना है, हेल्पिंग वर्ब को आगे उठा लेना है। इसको यहां से हटाओ और सीधा सा यहां ले आओ, are you taking tea और पीछे क्वेश्चन मार्क। बस हेल्पिंग वर्ब को उठा के आगे ले जाना है। दूसरा सेंटेंस देखिएगा, ये है क्यों वाला और नहीं भी, ये दोनों सेंटेंस में दोनों चीजें हैं। तो क्यों की अंग्रेजी सबसे पहले why are you not taking juice, question mark. W H word पहले आ गया, हेल्पिंग वर्ब, सब्जेक्ट, फिर not, verb और I N G और फिर ऑब्जेक्ट। Not हमेशा सब्जेक्ट और मुख्य क्रिया के बीच में आएगा, मेन वर्ब के बीच में आएगा। आर के साथ यहाँ साथ नहीं देगा, ये दोनों अलग हो जाएंगे। आर इसके सपोर्ट में गई और नॉट अपनी जगह पर है। नेक्स्ट सेंटेंस देखिएगा, वह निबंध क्यों नहीं लिख रहा है। तो क्यों के लिए why is he, जो हेल्पिंग वर्ब आती है ये इस सब्जेक्ट के अनुसार आती है, इसके अनुसार, ठीक है। तो why is he not writing an essay और क्वेश्चन मार्क। अगला सेंटेंस देखिएगा, वह क्या खा रहा है। अब ये क्या वाला शब्द यहाँ पे भी है और क्या यहाँ पे भी है, लेकिन मैंने बताया ना जिन प्रश्नों के उत्तर यस और नो में होते हैं वे सिंपल इंटरोगेटिव कहलाते हैं। इनके लिए हेल्पिंग वर्ब को आगे उठाना है। लेकिन वह क्या खा रहा है इसका उत्तर हाँ और ना में नहीं होगा। बिस्किट खा रहा है, वह आम, केला, पपीता कुछ भी खा रहा है, वह खाना खा रहा है, इसका आंसर यस और नो में नहीं है। तो ऐसे सेंटेंस को डबल प्रश्नवाचक ले लेते हैं। तो वाट इसके लिए लगाना है, इसके लिए वाट नहीं लगाना है, इसके लिए केवल हेल्पिंग वर्ब आगे लेनी है। What is he eating, इस तरह से बनाएंगे इनको। अब present continuous का ये एक और है, कौन आ रहा है। अब देखिए काम क्या हो रहा है इसमें, आने का, और आने वाला कौन है, कौन। तो जब ऐसा शब्द ही खुद अपने आप में सब्जेक्ट का काम कर रहा हो तो इसके साथ कोई हेल्पिंग वर्ब और वो दूसरी चीज वो लगाने का नहीं होता है। Who is coming सीधा लगाएंगे, इसमें सब्जेक्ट नहीं है तो ये सीधा आगे चला जाता है। और ये देखिएगा आपकी सुविधा के लिए ये जो प्रश्नवाचक वाक्यों के अंतर्गत जो डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड होते हैं इनको थोड़ा सा देखिएगा। तो डब्ल्यू एच फैमिली के अंतर्गत ये कुछ चुनिंदा शब्द आते हैं जो सबसे ज्यादा आते रहते हैं। हालांकि शब्द तो और भी हैं लेकिन मैंने कुछ ही लिखे हैं आपके लिए। तो वाई शब्द का मतलब होता है क्यों, इनको आप थोड़ा सा देख लो, सब नोट कर लें कॉपी में। व्हेन माने कब और वेयर माने कहां।
हु माने कौन, how means कैसे, हुम माने किसे और हुज मीन्स किसका। जैसे कहते हैं ना, यह बैग किसका है, यह किताब किसकी है और तुम चाय किसको पिला रहे हो, तो ये इसलिए आ जाएगा इधर। तो इनको आप रखें तैयार। ये डब्ल्यू एच की पूरी फैमिली आपके पास। present continuous आपका पूरा किया मैंने, present perfect भी नेक्स्ट video मेरे आ रहा है, तैयार हो चुका है। तो एक क्रम से आप सेंटेंस बनाते रहिए, देखते रहिए, अपने पास एक नोटबुक रखिएगा। जिन्होंने video पूरा देखा है धन्यवाद पूरा video देखने के लिए। और आपको बहुत अच्छा लगा हो तो आप लाइक करना तो इतना तो बनता है, और शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आपके फोन में जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप और नंबर हैं सबके साथ शेयर करें। बस इतना सा मेरा आप काम करेंगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा इस चीज के लिए।
present indefinite और continuous पढ़ने के बाद अब आगे चलते हैं present perfect की ओर। प्लीज़ धैर्य के साथ पूरा video देखते रहिए, आपको पूरा सीखने को मिलेगा, वो आगे मेरी जिम्मेदारी है।
ये और चलते हैं आज के टॉपिक पर, present perfect tense. तो Present का मतलब होता है वर्तमान, जो इस समय चल रहा है वर्तमान। और ये है perfect. Perfect का मतलब होता है पूर्ण, कोई काम पूरा हो चुका हो, perfect कंप्लीट हो चुका हो। और tense मीन्स वो काल। तो वर्तमान में जो काम पूरा हो चुका हो वे सभी सेंटेंस इसके अंतर्गत आज हम अध्ययन करेंगे। तो देखिए इसकी पहचान क्या होगी कि हिंदी के जो वाक्य होते हैं उनके अंत में चुका है और चुकी है, ठीक, चुके हैं आदि शब्द दिए हों, या दिया है या है, या है दोनों एक ही शब्द है, ध्यान रखना, ये है या ई है। जैसे ट्रेन छूट गई है, मैं सब एग्जाम्पल में आगे बता दूंगा, बस आप इतना समझें इनको कि ये इस तरह से होता है। देखिएगा, हालांकि सब काम नियम से ही चलेंगे, लेकिन मैं आपको इन एग्जाम्पल्स के माध्यम से इस तरह समझाऊंगा कि नियम भी समझ में आ जाएगा और सेंटेंस भी बनना शुरू हो जाएगा। तो सबसे पहले एफर्मेटिव जो सेंटेंस होते हैं उनको देखिएगा, और इससे पहले इसको देखिएगा, इसकी हेल्पिंग वर्ब होती है क्या, हैज और हैव। चाहे तो इसका पहले से एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि बाद में फिर पेन चलने के बाद थोड़ा रंगाई पुताई सी हो जाती है इस पे। तो हैज और हैव दो इसकी हेल्पिंग वर्ब हैं। हैज को लगाना है सिंगुलर के साथ, हैव को लगाना है प्लूरल के साथ, और वर्ब की थर्ड फॉर्म इन सभी वाक्यों में लगेगी, उसको आप नोट करें। इसका जो फॉर्मूला है जो ये है, तो सबसे पहले इसमें सब्जेक्ट लगाएं, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट, फिर अदर वर्ड और कुछ भी है वो सब बाद में लगेगा। तो साथ साथ सेंटेंस भी लिखते चलेंगे और नियम भी समझते चलेंगे। तो बहुत आराम से ध्यान से देखिएगा, आपको जरूर समझ में आएगा। मैं यह पुस्तक पढ़ चुका हूं। अब देखिए, आपको पहचान बताया था कि चुका है, चुकी है, चुके हैं, मतलब पुस्तक पढ़ने का काम पूरा हो चुका है। प्रेजेंट में भी perfect का काम है, मतलब वर्तमान में भी है, वर्तमान यहां से दिख रहा है और perfect यहां से। पढ़ चुका, कंप्लीट हो गया पढ़ने का काम, और हुए हूं हूं का मतलब होता है प्रेजेंट के लिए। तो इसका सेंटेंस को कन्वर्ट करते हैं इंग्लिश में। तो सबसे पहले सब्जेक्ट I, मैं, और उसके बाद इसके अकॉर्डिंग चलेंगे तो हेल्पिंग वर्ब लगाओ। आई बहुवचन में है तो I have read, किस क्या पढ़ चुका है, पुस्तक, this book, और फुल स्टॉप। जो लोग मेरे चैनल को लगातार देखते रहेंगे उनको ये सेंटेंस कराने के बाद, टेंस पूरे कंप्लीट कराने के बाद, passive voice, direct indirect, vocabulary सब कुछ कराना है। दूसरी चीज ये दिखाया जाएगा कि ये एक एक वर्ड का क्लैरिफिकेशन किया जाएगा, क्यों वर्ड यहाँ क्यों लगा है, हैव अगर यहाँ पे है तो क्यों है, अगर आगे गया है तो क्यों गया है, दिस लगा है तो ये दिस क्या है यहाँ पे, बुक क्या है यहाँ पे, ठीक। तो ये एक एक चीज लेके चल रहा हूं मैं शुरुआत से, तो मेरे साथ बने रहिए और video को लास्ट तक देखना। जो लोग लास्ट तक देखेंगे वो जरूर सीख जाएंगे, इतना मेरा दावा है और मेरा वादा है। वे घर चले गए हैं, तो ये है आ गया इसके साथ, ये है। अभी आपको बताया था पहचान के अंदर हर जगह चुका चुकी नहीं मिलेगा, मतलब काम कंप्लीट हो चुका, जाने का काम पूरा हो चुका, मतलब जाने के लिए वो चले गए हैं। तो वे का मतलब दे, और हेल्पिंग वर्ब they have, और जाना की go went gone, they have gone, हाँ वे घर चले गए। बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, उम्मीद आती मुझे। तुम खाना खा चुके हो, ये आ गया क्लियर, खाना खा चुके हो, तो तुम के लिए you have eaten लगा सकते हैं, टेकन लगा सकते हैं, और दूसरी चीज हैड भी यूज होती है, ये मैंने अलग से video बनाया भी हुआ है, लेकिन कोई सा एक लगाना इनमें से, तीनों नहीं लगाने हैं, कोई सा भी एक। You have eaten the food या you have taken food या you have had the food, तीनों ही आ जाते हैं। तो इस तरह से देखिएगा। तो उम्मीद करता हूं ये एफर्मेटिव वाला समझ में आ गया होगा, क्योंकि इसमें सारा एफर्मेशन का वर्क होता है, इसमें कोई विशेष नहीं है ज्यादा, सिर्फ सब्जेक्ट लगाओ, हेल्पिंग वर्ब, वर्ब की थर्ड फॉर्म, ऑब्जेक्ट और अदर वर्ड सब पीछे आ जाएंगे इसमें। अब देखिए इसका नेगेटिव सेंटेंस। नेगेटिव वाले में कौन से होते हैं? जो नहीं वाले वाक्य होते हैं, जिनमें नहीं शब्द लगा होता है। तो इसमें सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब और नॉट जोड़ देनी है। वर्ब की थर्ड फॉर्म सभी वाक्यों में आएगी, ऑब्जेक्ट और अदर वर्ड। मैंने खाना नहीं खाया है, ठीक है। कभी कभी जैसे कोई पूछता है कि आपने खाना खाया, तो आप क्या कहेंगे? मैंने खाना नहीं खाया है। तो मैंने के लिए आई और हेल्पिंग वर्ब have और not eaten food. दूसरा देखो, तुमने पाठ याद नहीं किया है, तो तुमने के लिए you have not learn, L E A R N और टी लगाते ही थर्ड फॉर्म बन जाती है। इस सेंटेंस को बनाने के लिए सभी से मेरा निवेदन है कि वो वर्ब की थर्ड फॉर्म याद करें और पास्ट indefinite के लिए सेकंड फॉर्म भी तैयार रखें अपनी, क्योंकि पास्ट indefinite भी मैं कल परसों में ही पढ़ाऊंगा अभी। You have not learned the lesson, तो ये थर्ड फॉर्म है, ये इधर थर्ड फॉर्म है, थर्ड फॉर्म सब में लगेगी वर्ब की। ये नेगेटिव भी क्लियर हो गया होगा आपको, बिल्कुल सिंपल है। अब चलते हैं इंटरोगेटिव की ओर। इंटरोगेटिव के अंतर्गत देखिएगा दो प्रकार का इंटरोगेटिव होता है। पहले वाला जो क्या वाले वाक्य होते हैं और दूसरे वाले जो डब्ल्यू एच वाले वाक्य होते हैं। तो सबसे पहले क्या वाले को देखो, ये हेल्पिंग वर्ब से शुरू करते हैं, सब्जेक्ट, वर्ब थर्ड, ऑब्जेक्ट और अदर वर्ड। तो पहले इसको देखिएगा, इसको भी बाद में समझाता हूं। तो पहले ये देखो कि तुमने फूल तोड़ा है, क्या तुमने फूल तोड़ा है, ठीक है। तो क्या के लिए कोई वाट नहीं लगाना है, हेल्पिंग वर्ब लगानी है। अब हेल्पिंग वर्ब है हमारे पास हैज और हैव दो, तो वो आएंगी सब्जेक्ट के अनुसार। सब्जेक्ट क्या है आपके पास? तुमने, यू, और यू है बहुवचन, तो इसके लिए आएगी have. Have you plucked the flower.
क्वेश्चन मार्क पीछे। क्या तुमने निबंध लिख लिया है? क्या तुम निबंध लिख चुके हो? ठीक, तो ये भी तुमने वाला है, तो तुमने के लिए हैव से स्टार्ट करो इसको। Have you written, W R I double T E N, written an essay, question mark. क्या अध्यापक यह पाठ पहले पढ़ा चुके हैं? अब क्या के लिए हेल्पिंग वर्ब आगे लेके आओ। हेल्पिंग वर्ब के लिए सब्जेक्ट देखो क्या है, सब्जेक्ट क्या है, टीचर। अब टीचर कितना है, एक, तो एक के लिए लगाना है आपको has the teacher, has the teacher, और आगे कुछ है ही नहीं। अब लेते हैं पढ़ाने की अंग्रेजी, has the teacher taught, teach taught taught, ये थर्ड फॉर्म है टीच की। Has the teacher taught this lesson already, या बिफोर लगा सकते हैं आप, दोनों में से कोई सा भी वर्ड आप यूज कर सकते हैं, कोई सा भी, ऑलरेडी या बिफोर। तो ये क्या वाले सेंटेंस आपके समझ आ गए होंगे। अब देखिए सेकंड टाइप के क्वेश्चन वर्ड, तो इसमें डब्ल्यू एच वर्ड लगेगा, हेल्पिंग वर्ब, सब्जेक्ट, यदि नॉट है तो लगेगी, नहीं तो नहीं लगेगा, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट, फिर अदर वर्ड। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और ये इस video पॉज करके, video को रोक के आराम से ये दोनों लाइन जरूर नोट करें, तभी आप सेंटेंस बना पाएंगे। आगे देखिए सेकंड टाइप वाले, तो इन सब में क्यों लगा हुआ है, क्यों वाले हैं, उसने गाय क्यों बेच दी है। तो सबसे पहले मैंने बताया क्यों की अंग्रेजी आएगी, तो वाई, अब उसने का आएगा ही, और ही के अकॉर्डिंग आएगा यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब, तो why has he, अब नहीं तो है नहीं, तो सेल का third form sold, why has he sold the cow. बस बहुत सिंपल है, बड़े आराम से बनाइएगा, जरा सा समझने की देरी है। अंग्रेजी बहुत अच्छी भाषा है और जब मेरे साथ पढ़ रहे हैं तो और भी ज्यादा सरल हो जाएगी। करण ने यह प्रश्न हल क्यों नहीं किया है, अब इसके अंदर क्यों भी आया नहीं भी आया है, दो शब्द आए हैं, तो सबसे पहले क्यों की अंग्रेजी लगाओ, Why has करण, अब नहीं भी लगा हुआ है तो नॉट भी लगाना है। हमेशा याद रखें नॉट को सब्जेक्ट के बाद और वर्ब से पहले लगाना है। नॉट हल करना, सॉल्व, और इसकी आ जाएगी थर्ड फॉर्म ईडी के साथ, solved. Why has Karan not solved this question. अगर आपको वास्तव में समझ में आ रहा हो एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अगर किसी को कोई सुझाव लगता है कि सब इस तरह मेरी समझ में नहीं आया तो उसका भी समाधान किया जाएगा, लेकिन आप मुझे कमेंट करके बताएंगे जरूर। तुमने यह क्यों नहीं खाया है, ठीक है, तुम्हारा कोई मित्र पूछे और वहां कोई सेब रखा हो, केला रखा हो, कोई दूसरा फल रखा हो कि तुमने यह क्यों नहीं खाया है, तो आप कैसे बोलेंगे इसको? तो क्यों लगा हुआ है और नहीं भी लगा हुआ है। Why have you not eaten this, अब यह लगा, यह नहीं खाया, पता नहीं क्या है, तो ये दिस तक ही रहेगा, यहां तक, पीछे क्वेश्चन मार्क। कौन अपनी किताब नहीं लाया है, अब कौन अपनी किताब नहीं लाया है, तो इसके अंतर्गत देखिएगा कौन नहीं लाया है। ऐसे सेंटेंस मैंने आपको पहले बताए हैं, हु से स्टार्ट हो जाते हैं और जो हु है ये सब्जेक्ट का काम करेगा। कौन अपनी किताब नहीं लाया है, लाने वाला कौन है, कौन, तो कौन को ही यहां पर हु कर लीजिए। Who has not, अब ब्रिंग का third form brought, B R O U G H T, who has not brought his book. His या हर जो भी आ रहा हो, अगर गर्ल्स की कोई क्लास है तो हर आ जाएगा, बॉयज की है तो हिज आ जाएगा। मोहन नहा चुका है या मोहन नहा लिया है, तो ऐसे सेंटेंस या है ये है अभी आपको बताया था, तो ये सब इसी present perfect के अंतर्गत आएंगे। मैं बार बार आपसे कहता हूं कि दस पंद्रह मिनट आपकी कहीं भी बर्बाद हो जाएंगी, लेकिन अगर मेरे साथ अगर बीस मिनट बिताएंगे तो आप जरूर कुछ सीख के जाएंगे। तो इसको ट्रांसलेट कीजिएगा। मोहन हैज, आप बाथड भी कर सकते हैं और टेकन बाथ भी हो जाता है। मोहन हैज बाथड, यहाँ सेंटेंस कंप्लीट हो जाता है, लेकिन अगर आप चाहें बाथ की जगह पर टेकन बाथ भी मॉडर्न इंग्लिश में खूब चल रहा है। तो मैं इसको ब्रैकेट में लिख रहा हूं, आप केवल यहां तक रखें इसको, ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। अगर ऐसा आपको मिल जाए तो आप उसे समझ जाइएगा, ऐसा भी सर ने बताया था। मैंने कभी ताजमहल नहीं देखा है। अब ये कभी और नहीं वाला आ गया, बिफोर वाला ऑलरेडी वाला मैं पहले बता चुका हूं, और कभी नहीं वाला ऐसे देखिएगा, मैं ताजमहल कभी नहीं देखा हूं, तो I have, अब नहीं की जगह यहां पे नेवर लग जाएगा, I have never seen the Taj Mahal. अंत लास्ट में फुल स्टॉप लगाइएगा, ताजमहल नहीं देखा है, ठीक। उसने सारा धन खर्च कर दिया है, उसने सारा धन खर्च कर दिया है या लिया है, तो उसने का मतलब he has, खर्च करना की होती है स्पेंड और third form spent, he has spent all of his money, सारा धन खर्च कर दिया। तो स्टूडेंट्स ये आपने पूरा देखा यहां तक present perfect का टेंस। थोड़ा सा एक हल्का सा रिवीजन और देता हूं। चुका, चुकी, चुके मिलेंगे, दिया है, या है, ये है, ये है। वर्तमान समय में कोई काम पूरा हो चुका हो, हैज have इसकी हेल्पिंग वर्ब रहेगी, वर्ब की थर्ड फॉर्म रहेगी। दो सेंटेंस और हैं, इनको और मैं बना के बता दूं। रमन सो चुका है, रमन हैज और स्लीप का थर्ड फॉर्म स्लेप्ट। उसने पाठ याद कर लिया है, तो उसने का he has learned the lesson, full stop.
आइए स्टूडेंट्स आगे चलते हैं present perfect continuous की ओर। बस धैर्यपूर्वक देखते रहिएगा, समझाने की जिम्मेदारी मेरी है। और आपसे निवेदन है video को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करें और कॉपी पेन लेकर बैठें, हर इंपॉर्टेंट चीज़ को नोट करें, स्क्रीनशॉट लें। तो चलिए चलते हैं अगले video की ओर।
तो पहले इसको समझिएगा, Present का मतलब होता है वर्तमान से।
और perfect का मतलब पूर्ण, पूरा हो चुका, और continuous, continuous का मतलब होता है लगातार, और टेंस मीन्स काल। तो वो समय जिसमें काम पहले शुरू हो चुका और अब भी चल रहा है और वो वर्तमान में है, तो ऐसे टेंस को present perfect continuous tense कहते हैं। अब देखते हैं इसकी पहचान क्या होती है, उसके नियम क्या होते हैं, सेंटेंस कैसे बनेंगे। उससे पहले जरा सा ये समझिए, मैं यहां दो हज़ार दस से रह रहा हूं, तो हा, है, हूं, हो जब आ जाते हैं तो ये प्रेजेंट की निशानी है, और कोई काम रहा रही होता है तो वो continuous की निशानी है। लेकिन ये रहने का काम कब शुरू हुआ? ये दो हज़ार दस से शुरू हो गया। तो रहने का काम जब शुरू हो चुका, रहना शुरू हो चुका कब से? दो हज़ार दस से, तो जो perfect में चला गया। आज भी रह रहा है, continuous हो गया। प्रेजेंट है, हूं, हो को देखकर लगाएंगे। उम्मीद करता हूं ये तीनों चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। जो लोग चैनल पर नए हैं, पहली बार देख रहे हैं, सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक शेयर अगर आपको अच्छा लगता है तो करें, और आप शेयर करना चाहते हैं तो अपने ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में सबको बताइएगा, सबको शेयर कीजिएगा, इससे आपको भी लाभ मिलेगा। चलिए स्टूडेंट्स, देखिए इसकी पहचान क्या होती है। वाक्य के अंत में रहा है, रही है और रहे हैं, और सबसे बड़ी बात समय भी दिया गया हो। समय का मतलब कोई काम पहले से चल रहा है और अब भी जारी है, तो समय भी दिया गया हो। जैसे वो कह रहा है ना दो हज़ार दस से रह रहा है, तो रहने का काम अब भी जारी है। तुम दो घंटे से खेल रहे हो, तो खेलने का काम कब शुरू हुआ? दो घंटे पहले, और खेल रहे हो इसका मतलब अभी भी खेल रहे हो। तो रहा रही लगे हो और समय भी दिया गया हो, पहले काम शुरू हुआ और अब भी चल रहा है, ऐसे सेंटेंस को हम present perfect continuous tense के नियमों के अकॉर्डिंग ट्रांसलेट करते हैं। तो आइए चलते हैं, इन दो सेंटेंस का बनाएंगे बाद में, पहले नियम को देखते हैं। देखिए इसके अंदर हेल्पिंग वर्ब दो रहेंगी, हैज बीन सिंगुलर के लिए, have been plural के लिए। हैज बीन और have been का प्रयोग होगा, प्लस वर्ब के साथ I N G use करना है। और इसका जो फॉर्मूला बनता है, सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब, वर्ब के साथ I N G, object और टाइम और अदर वर्ड। अब देखते हैं टाइम और टाइम की अंग्रेजी कैसे लगाते हैं।
अब उसी नियम से जो अभी बताया था आपको, उससे यहाँ देखते हैं कि मैं यहाँ दो हज़ार दस से रह रहा हूँ। तो देखिए सबसे पहले सब्जेक्ट लगाया। देखो जो नियम और सूत्र जो आपको बताए जाते हैं, जो हेल्पिंग वर्ब बताई जाती है, उसको नोट जरूर करें, वरना फिर आप भूल जाएंगे, फिर कहेंगे video से कुछ सीखने को नहीं मिला। तो आई और आई के साथ हैव और बीन, रहने का काम है। I have been living here, यहां रह रहा हूं, और कब से रह रहा हूं? दो हज़ार दस से। ठीक, तो दो हज़ार दस को ऐसे लिखें। अब से की अंग्रेजी बीच में रह गई है, से की अंग्रेजी बीच में लगानी है, मैं अभी यहां लगा दे रहा हूं, और क्यों और कैसे लगती है अभी समझाता हूं आपको। सिंस तुम दो घंटे से खेल रहे हो, ठीक, तो you have been playing, बहुत सरल है, थोड़ा सा टेंशन लेके अगर सीखेंगे। You have been playing two hours, और फुल स्टॉप बीच में फिर से की अंग्रेजी, तो से की अंग्रेजी मैं यहां फॉर लगा रहा हूं। अब सिंस और फॉर ये दोनों क्यों लगे, जबकि दोनों में से से एक जैसा है, लेकिन से इसलिए नहीं, से इसके अकॉर्डिंग आता है। ये क्या होता है, यहां देखिए से की अंग्रेजी मैंने अलग से स्पेशल लिखी हुई है। तो सिंस लगाना है पॉइंट ऑफ टाइम के लिए, फॉर लगाना है पीरियड ऑफ टाइम के लिए। जैसे दो घंटे, चार घंटे, दो दिन, चार दिन, मतलब दिन कब शुरू हुए कब खत्म हुए इसका कोई पता नहीं है, लेकिन दो दिन चार दिन, ठीक है। मैं यहां इस तरह से लिख रहा हूं, दो दिन, दो घंटे, चार साल। अब चार साल कब शुरू हुए थे कब खत्म हुए कुछ अता पता नहीं है जी। ये क्या है, ये दिखा रहा है जी ग्यारह मार्च, ग्यारह मार्च से दो हज़ार पाँच से। तो जब इस तरह से आ जाए सुबह से, अब सुबह तो निश्चित है, सुबह तो सुबह ही होगी, तो निश्चित समय के लिए आपको ये लगाना है, अनिश्चित समय के लिए फॉर लगाना है। तो ऐसी कंडीशन में आप सिंस और फॉर का प्रयोग करेंगे। बात बाकी आपकी किताबों में डिटेल सब दिया हुआ है, वहां से पढ़ें, नहीं तो फिर video बहुत लंबा होता है।
तो आप इसी चीज को यहां समझ लीजिए कि दो हज़ार दस निश्चित है कब आई थी, दो हज़ार दस निश्चित है ना नौ हज़ार दो हज़ार नौ में आई होगी, न वो दो हज़ार ग्यारह में आई होगी, न वो दस बीस पचास साल पहले आई होगी, दो हज़ार दस दो हज़ार दस में ही आई होगी, इसलिए निश्चित है तो हमने यहाँ पे सिंस का प्रयोग किया। अब दो घंटे से खेल रहे हो, अब दो घंटे कब शुरू हुए कब खत्म हुए कोई अता पता नहीं है ना उनका, तो इसलिए हमने क्या यूज किया, फॉर का यूज किया। तो सिंस और फॉर का इस तरह से यहाँ क्लियर हुआ। video को दोबारा देखना, पॉज करके देखना, थोड़ा सा अपनी बुक में से दो चार एग्जाम्पल ज्यादा देख लेना, ये देख लेना इस तरह से। आगे चलते हैं। सरला एक घंटे से गाना गा रही है। अब देखिए, अब आप भी इसके मेरे साथ साथ तुम भी बनाओ। सरला, अब सरला एक है तो हैज लगाएंगे और साथ में बीन लगाएंगे। अब काम क्या हो रहा है गाने का, हैज बीन सिंग, और सिंग में जोड़ना है I N G, singing. Sarla has been singing, क्या गा रही है, गाना। कब से, एक घंटे से। अब एक घंटा कब शुरू हुआ बताइए मुझे। एक घंटा का मतलब कोई पता नहीं एक घंटा कब शुरू हुआ, तो इसके लिए हम लगाएंगे फॉर एन आवर। बस क्लियर हुआ यहां तक। मुकेश दो हज़ार पाँच से दिल्ली में रह रहा है। अब देखिए रहने का काम कब शुरू हुआ, दो हज़ार पाँच से। तो बनाइएगा इसको, Mukesh has been living in Delhi. अब यहां लगेगा, सोचिएगा, सिंस दो हज़ार पाँच। सिंस और फॉर का प्रयोग समझ में आ गया होगा, मुझे उम्मीद है। इस तरह से दोनों सेंटेंस आपको क्लियर हो गए होंगे। बहुत सरल है, बहुत आसान है। सब्जेक्ट के साथ हैज बीन लगाओ, वर्ब में I N G लगाओ, सिंस फॉर का प्रयोग करो, सेंटेंस कंप्लीट। कोई डरने घबराने की बात नहीं है, बहुत सरल है। जैसे present continuous था उसी तरह से है, बस इसमें हेल्पिंग वर्ब बदल गई है और जरा सा ये सिंस फॉर लगाना है, बस दो ही शब्द है, कोई तीसरा शब्द नहीं लगाना है से के लिए। आगे चलते हैं नेगेटिव सेंटेंस की ओर। जो नहीं वाले वाक्य होते हैं इनमें एक विशेष ध्यान देना है कि जो हेल्पिंग वर्ब है वो हैज और बीन है, नॉट इनके बीच में लगेगा।
तो has not been, have not been, कभी ऐसे मत कर देना कि has been not, have been not, बिल्कुल गलत हो जाएगा। Has not been, have not been plus verb और उसके साथ I N G. देखिएगा इसका क्या रास्ता बनता है। सब्जेक्ट, हैज या हैव में से कोई एक, नॉट, फिर बीन, फिर वर्ब और I N G, इनको अलग अलग पढ़ना, मैंने इसमें बीच में प्लस नहीं लगाया है। और फिर ऑब्जेक्ट, टाइम और फिर जो भी अदर वर्ड है वो सब। तो चलिए इसका सेंटेंस बनाते हैं एक। राहुल दो साल से नहीं पढ़ रहा है। मेरे साथ साथ आप भी बनाइए। राहुल, अब राहुल एक है, हैज लगेगा, नॉट बीच में लगा। राहुल हैज not been, पढ़ना की रीड, और इसमें जोड़ा I N G, क्योंकि ये कह रहा है कि I N reading, और ऑब्जेक्ट। अब ऑब्जेक्ट क्या नहीं पढ़ रहा है, कुछ है ही नहीं यहाँ पे, नहीं पढ़ रहा है। अब आता है दो साल से, तो for two years, Y E A R S. उसे चार दिन से बुखार नहीं आ रहा है। उसे का मतलब वह होता है, he has not been. अब बुखार आने के लिए कम नहीं लगाते, सफर लगाया जाता है, S U double F E R I N G, I N G तो अलग से जोड़ना है। He has not been suffering और सफरिंग फ्रॉम फीवर, चार दिन से, और चार दिन से की अंग्रेजी लगाइएगा फॉर फोर डेज। यहां तक भी बड़ी आसानी से समझ में आ गया होगा। अगर आप धीरे धीरे मन से प्यार से समझेंगे video को बिना स्किप किए हुए, तो ये पंद्रह बीस मिनट आपके लिए वो महत्वपूर्ण होंगे कि आपको फिर जीवन में किसी किताब से भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी इन सेंटेंस को। चलिए आगे चलते हैं इंटेरोगेटिव की ओर। इंटेरोगेटिव सेंटेंस के अंतर्गत मैंने बताया था पहले भी आपको कि दो तरह के सेंटेंस होते हैं, फर्स्ट टाइप के और सेकंड टाइप के। पहले वाले वो जिनका उत्तर हाँ ना में दिया जा सकता है, जो क्या वाले होते हैं, और दूसरे क्यों, कहां, कब, कैसे, कौन वाले। तो क्या वाले सेंटेंस के लिए हैज और हैव को सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग किसी भी एक शब्द को सब्जेक्ट से पहले लगाना है, और फिर उसके बाद सब्जेक्ट not है तो लगाओ, नहीं तो मत लगाओ, इसलिए मैंने ब्रैकेट में लिखा है इसको। बीन और वर्ब के साथ I N G और ऑब्जेक्ट, टाइम और अदर वर्ड। तो पहले इसी को देखते हैं। इसमें लगा हुआ है क्या वह जनवरी से यहां रह रहा है, ठीक। तो वह के लिए हमने क्या लगाया है, ही, और ही के साथ क्या लगाते हैं हम, हैज। हैज he अब बीन लिविंग here, अब जनवरी तो निश्चित है कभी भी आई होगी, तो जनवरी के लिए क्या लगाएंगे हम? सिंस जनवरी, और पीछे क्वेश्चन मार्क। दूसरा सेंटेंस देखिए, क्या तुम सुबह से पढ़ रहे हो? तो तुम के लिए यू आएगा, तो यू से पहले have, have you been reading, अब सुबह से है तो यहां पे हो जाएगा सिंस। अभी मैंने बताया था सुबह शाम इनके लिए सिंस का प्रयोग करते हैं, सिंस मॉर्निंग, और पीछे क्वेश्चन मार्क। ध्यान दीजिए, क्या तुम सुबह से नहीं पढ़ रहे हो, अगर नहीं शब्द यहां जोड़ दिया जाए तो तो फिर आपको करना क्या है, हैव के बाद ही मत लगा देना। मैंने अभी बताया था कि हैव के बाद लगेगी not, not हमेशा सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में लगती है, तो यहां पे लगानी है आपको नॉट, यदि लगा हुआ है तो ऐसी कंडीशन में। क्लियर हुआ? चलिए आगे। अब इसके बाद सेकंड टाइप के इंटरोगेटिव देखिएगा। अभी आपको ये समझा दिया, अब ये देखिएगा जिसमें डब्ल्यू एच वर्ड पहले आएगा और फिर हैज have subject, फिर not, been, verb I N G, object, time और अदर वर्ड। इसको देखिएगा, नोट कर लेना, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। देखिए, तुम दो दिन से यहां क्या कर रहे हो, तो क्या बीच में आ गया है। अब ये बीच में आया हुआ ये यस नो का आंसर नहीं देगा, ये आपको पूरा डिटेल्ड आंसर देगा। क्या कर रहे हो, वो कुछ कहेगा मैं पढ़ रहा हूं, खेल रहा हूं, यस और नो वाला नहीं है ये। तुम दो दिन से यहां क्या कर रहे हो, तो क्या के लिए what have, what have you been doing here. अब दो दिन कब शुरू हुए कब खत्म हुए कोई पता नहीं। फॉर टू डेज, बस इस तरह से सेंटेंस बनाने हैं। वे अगस्त से अपना समय क्यों बर्बाद कर रहे हैं, तो ये क्यों आया, क्यों के लिए why have they been waste, wasting their time. अब जब अगस्त आ गया है, अगस्त से, तो यहाँ अगस्त तो निश्चित है, तो सिंस और अगस्त का ए बड़े से क्वेश्चन मार्क। आपके पास जो भी किताब है उसमें से सेंटेंस बनाइएगा, इसमें सब में एक्सरसाइज दी हुई है खूब। शाम से कौन तुम्हारा इंतजार कर रहा है, कौन कर रहा है इंतजार, तो सब्जेक्ट इसमें ये कौन है, यही प्रश्नवाचक है, यही सब्जेक्ट है, तो इसको हु से, who has been, ऐसे सेंटेंस में पहले भी पढ़ा चुका हूं इसके बारे में पूरी डिटेल पिछले वीडियोस में, present indefinite continuous वाले में आप देख सकते हैं आराम से। Who has been waiting for you, तुम्हारा कौन इंतजार कर रहा है शाम से। अब शाम से, शाम क्या होती है, सुबह शाम, सिंस इवनिंग दिख जाएगा यहाँ पे, पीछे क्वेश्चन मार्क। एक साल से इस मकान में कितने लड़के रह रहे हैं, ठीक है, तो कितना कितनी के लिए भी मैं ऑलरेडी अलग से video बनाया हुआ है, तो इसको यहां से देखिएगा। सबसे पहले इसी कितना कितने की अंग्रेजी आती है how many, और how many से संबंधित शब्द भी नाउन साथ में आएगा, how many boys, how many boys have been living in this house, एक साल से, फॉर वन ईयर या for an year, for a year, और पीछे क्वेश्चन मार्क। तो इस तरह से ये पूरे नियम, पूरे सेंटेंस मैंने आपको समझा दिए हैं। video को दो बार तीन बार देखिएगा, अपनी बुक से एक्सरसाइज कीजिएगा। video आपको बहुत अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक शेयर करें, अपने फोन के व्हाट्सएप ग्रुप में सभी में फैला दीजिए इसको।
स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपने एक घंटे से ज़्यादा का video धैर्यपूर्वक पूरा देखा, लेकिन आपने सीखा भी पूरा, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। और आप सभी को एक घंटे का video देखने के लिए बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत धन्यवाद के पात्र हैं। इसी तरह ज्ञान को फैलाने की और सीखने की प्रक्रिया में मेरे साथ बने रहिए। मिलते हैं आपको अगले video में। Till then take care, thank.